स्ट्राइब let me see how is it but I am totally satisfied you can give five star welcome to our new video guys यह होंडा की सविक customer specially हमारे पास चनने से बैंगलोर यह गाड़ी फुल रिस्टोर करने के लिए लाए है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं पैनल पे सारा paint fade हो चुका है paint पुराना हो चुका है और आगी भी देखेंगी कि रश्ट किदर किदर है हम लोग cleanly mention करेंगे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यह डूर में पूरा रेश्ट हो चुका है और डिक्की में भी पीछे रेश्ट हम लोग आगी वीडियो में दिखाएंगे अभी हम आगे गाड़ी में डेंटिंग करेंगे और प्राना प्रेंट सैंडिंग करके निकाल देंगे जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि हमारे पास एक्विप्मेंट है जिससे कि गाड़ी 45 डिग्री आइंगल में जुकेगा और हम लोग नीचे फ्लोर को रेश्ट रिपेर कर सकते हैं और रूफ को क्लेंट से प्रेंट कर सकते हैं गाड़ी को नीचे से पूरा इंस्पेक्शन करदाने के बाद हम लोग वाश करेंगे और गाड़ी में अंट्रोक का अप्लिकेशन करेंगे पूरी गाड़ी डिंटिंग कर देने के बाद हम लोग प्रेमर का अप्लिकेशन करेंगे और पेंट का अप्लिकेशन करेंगे यह गाड़ी में पूरा पेंट अप्लिकेशन हो चुका है और गाड़ी अभी पॉलिश के लिए रेडी है पूरा गाड़ी पेंट हो जाने के बाद अभी हम पॉलिशिंग प्रोसेस को शुरू करेंगे पूरी गाड़ी को अच्छी तरह किसे पॉलिश कर देने के बाद हम लोग सिरामिक का प्रोसेस शुरू करेंगे कि अच्छी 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 पार्ट के उपर अपलाई करते हैं सेरामिक कोटिंग आपकी गाड़ी को हामफुल यूवेरेस से पेंट को फेड होने से बचाता है और स्वोल मार्क्स आपको देखने को नहीं मिलते हैं और डश्ट या गंदेगी गाड़ी के पेंट में अंदर पैनेटरेट नहीं होगा सेरामिक कोटिंग गाड़ी पेंट हो चुका है और गाड़ी अभी डिलिवरी के लिए रेडी है इसका फुल बाड़ी कलर चेंज इंटिरियर मतलब फ्लोर के नीचे अंदर बाहर सब पेंट किया हुआ है और कलर चेंज किया हुआ है इसका कलर था स्काइब लू और हमने इसको बीम डेवल्यू का एम सीरिस का एम फाइव कलर अभी करके है इसका कलर बोच अबर्दस्ता है कलर तो अभी हमारा जो भी हमने क्या है हमारे कस्टमर से उनका रिव्यू अवर रिंका एक्स्पिरिंस कुछी है अभी आप गाडी के फाइनल चोड तेखे और एंजा किये जीए अबर्पट नग्च्छ उनका पाइनल आपके है झाल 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 झाल